Om Sai Ram, her her Mahadev, आज का साई संदेश। जब भी जीवन में नया सवेरा हो तो सबसे पहले उस ईश्वर का शुक्रिया अदा करें। उन्होंने आपको बहुत खूबसूरत जीवन दिया है, जो कि एक बहुत बड़ा उपहार है। तो हमें हमेशा ईश्वर का शुक्रिया अदा करना चाहिए, उनका धन्यवाद करते रहना चाहिए, क्योंकि जितनी खुशियाँ, जितना सुख आपको मिला है, वो हर किसी के नसीब में नहीं होता है। इसलिए हमेशा ईश्वर का शुक्रगुजार रहना चाहिए। और आज तो बहुत बड़ा दिन है, आज Guru Purnima का दिन है, जो गुरु के चरणों में समर्पित है। और आज का दिन बाबा को बहुत प्रिय है। आज के दिन हम जो भी बाबा से मांगते हैं वो हमारी मनोकामना ज़रूर पूरी करते हैं, क्योंकि गुरु का हमारे जीवन में बहुत महत्व है। गुरु ही परब्रह्मा है, परमेश्वर है, भगवान का रूप है। गुरु ही एक ऐसे हैं जिन्होंने इस ईश्वर का साक्षात्कार पा लिया है और वो हमें इस भवसागर से ज़रूर पार कर देंगे। गुरु हमारा पथ प्रदर्शक होता है, जो हमें सही मार्ग दिखाता है। इसलिए हर इंसान के जीवन में गुरु का बहुत महत्व है और हमें अपने गुरु में ही पूर्ण श्रद्धा और विश्वास होना चाहिए। अपने गुरु के वचनों में ही हमेशा विश्वास रखना चाहिए और कभी किसी और के गुरु की निंदा और तिरस्कार नहीं करना चाहिए। हर गुरु का प्रवचन सुने, हर किसी का सत्संग सुने, क्योंकि सबके रास्ते अलग-अलग हो सकते हैं, लेकिन मंजिल सबकी एक ही है। इसलिए आज का दिन गुरु को समर्पित है। आज के दिन दान का बहुत ज़्यादा महत्व है और अन्नदान सर्वश्रेष्ठ है। आज के दिन हर इंसान को दिल खोलकर दान करना चाहिए। अगर आज के दिन आप किसी एक भूखे इंसान का पेट भी भर पाते हैं तो आप बहुत भाग्यशाली बन जाते हैं। भगवान आपके घर में कभी भी अन्न और धन की कमी नहीं होने देंगे। और आज के दिन हमें श्री साईं चरित्र का पाठ भी ज़रूर करना चाहिए। Guru Purnima के दिन, दशहरे के दिन, रामनवमी के दिन हमें श्री साईं चरित्र का पाठ ज़रूर करना चाहिए, चाहे एक अध्याय ही पढ़ें, लेकिन हमें पढ़ना ज़रूर चाहिए। ऐसा करने से हमारे जीवन के दुख कट जाते हैं और जीवन में सुख का आगमन हो जाता है, क्योंकि बाबा हमेशा अपने बच्चों को खुश देखना चाहते हैं। अगर आप भगवान में विश्वास रखते हैं, चाहे आप किसी भी रूप में भगवान को मानते हैं, क्योंकि ईश्वर के रूप अनेक हैं, लेकिन परमपिता परमेश्वर एक ही है। तो आप साईं रूप में बाबा को मानते हैं या भोले रूप में मानते हैं, आप जिस भी रूप में भगवान की पूजा आराधना करते हैं, आपकी श्रद्धा और विश्वास अटल है तो कभी आपको भगवान से निराश नहीं होना चाहिए। कभी इस बात की शिकायत नहीं होनी चाहिए कि बाबा मैं इतना विधि विधान से आपकी पूजा अर्चना करता हूँ, उपवास करता हूँ, हर तरह से आपको प्रसन्न करने की कोशिश करता हूँ, लेकिन फिर भी मेरे जीवन में दुख हैं, परेशानियाँ हैं, ऐसा मेरे साथ क्यों होता है? आपको कभी भी ईश्वर की नीति पर संदेह नहीं होना चाहिए। अगर आपकी श्रद्धा और भक्ति सच्ची है तो भगवान कभी आपके साथ अन्याय नहीं होने देंगे। आपको निस्वार्थ भाव से भगवान की पूजा और भक्ति करते रहना चाहिए। भगवान आपको बहुत कुछ देंगे, लेकिन उससे पहले वो आपकी परीक्षा भी ज़रूर लेंगे। इसलिए आपको इस बात के लिए निराश नहीं होना चाहिए कि आपके जीवन में अच्छे दिन अब कभी आएंगे ही नहीं, जैसे कि दुख कभी हमारा पीछा नहीं छोड़ेंगे, ऐसा कभी नहीं होता। इस जीवन में स्थायी कुछ भी नहीं है, समय समय पर परिवर्तन ज़रूर होता है। तो अगर आज कुछ गलत हो रहा है तो बहुत अच्छा भी बहुत जल्द हो जाएगा, क्योंकि सब कुछ बदलता रहता है, यहाँ स्थायी कुछ भी नहीं है। इसलिए आप अपने विश्वास को बनाए रखें, उस ईश्वर के चरणों में श्रद्धा और भक्ति को बनाए रखें। और दान इंसान को हमेशा दिल खोलकर करना चाहिए, जितनी सामर्थ्य हो उतना दान ज़रूर करना चाहिए और हर जीव जंतु में उस ईश्वर का ही दर्शन करना चाहिए। अगर आज आप किसी एक भूखे इंसान का पेट भी भरते हो तो भगवान आपसे तृप्त हो जाते हैं, आपके घर में अन्न और धन की कभी कमी नहीं होगी। माना कि आपके जीवन में धन का अभाव हो सकता है, लेकिन धन से अमीर दुनिया होती है, लेकिन दिल की अमीरी भगवान बहुत खास लोगों को देते हैं, जो सच्चे दिल वाले होते हैं, बड़े दिल वाले होते हैं और जिनका दिल आईने की तरह साफ होता है। सच्चे इंसान कभी कुछ भी छिपा नहीं सकते, उनके चेहरे से ही सब कुछ खुद ब खुद छलकने लगता है। इसलिए आप धन से गरीब हो सकते हो, लेकिन दिल से बहुत अमीर हो, क्योंकि बाबा ने आपको बहुत बड़ा दिल दिया है, बहुत सब्र दिया है, बहुत सहन शक्ति दी है। आपको इस काबिल बनाया है कि आप हर दुख और परेशानी से लड़ सकते हो। जो इसके योग्य होता है बाबा उसे ही दुख और परेशानियों से गुजारते हैं, जो इनके साथ लड़ने में समर्थ होता है। तो आप पूरी तरह से सक्षम हैं, आप हर दुख और परेशानी से लड़ सकते हैं। बाबा ने आपको खास गुण दिए हैं, जो जितनी चाहे बड़ी परेशानी हो, लेकिन आपके चेहरे की मुस्कुराहट कभी कम नहीं होती।
और अगर आपकी वजह से किसी के मुरझाए हुए जीवन में फिर से खुशियों की बहार आ जाती है, आपकी बातों से किसी का रक्त संचार बढ़ता है, तो आप बहुत भाग्यशाली हो। क्योंकि अपने दुख से तो हर कोई दुखी होता है, लेकिन सच्चा इंसान वही होता है जो दूसरे के दुख और दर्द को महसूस करता है। तो आप बहुत भाग्यशाली हो। सब कुछ बदलेगा और बहुत जल्द बदलेगा, लेकिन जीवन से निराश कभी मत होना कि दुख कभी जाएंगे ही नहीं। जीवन में स्थायी कुछ भी नहीं है। अगर आज बुरा समय है तो अच्छा भी जल्द लौट कर आएगा। लेकिन आप हमेशा दिल खोलकर दान करते रहिए, दूसरों से प्रेम करते रहिए, दूसरों की सहायता करते रहिए, क्योंकि बाबा आप ऐसा चाहते हैं। उन्होंने आपको इस योग्य बनाया है कि आप दूसरों के जीवन को रोशन कर सकें। जो लोग दूसरों के जीवन को रोशन करते हैं तो उनके जीवन के रास्ते खुद ही रोशन हो जाते हैं। और जो लोग दूसरों को सुख और खुशियाँ देते हैं उन्हें अपने लिए कुछ मांगने की ज़रूरत नहीं होती। बहुत जल्द सब कुछ अच्छा हो जाएगा। सदा खुश रहें, सदा जपते रहें। ओम साई राम, her her mahadev.